आज है 23 जनवरी 2024, दिन मंगलवार। Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Congress राम में हुई Jitu Patwari Sunderkand महाआरती में शामिल हुए, बोले रोम रोम में राम की अनुभूति हुई। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। इसको लेकर प्रदेश में कई जगह सुंदरकांड, भजन कीर्तन और प्रभात फेरी का आयोजन किया गया। इस कड़ी में भोपाल में श्री झन्नेश्वर हनुमान मंदिर, रेडक्रॉस छत्रपति शिवाजी मूर्ति चौराहा, लिंक रोड एक, भोपाल में सुंदरकांड महाआरती का कार्यक्रम किया गया। इसमें प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष Jitu Patwari शामिल हुए। Indore में Ram Navami की तरह Abhijit Muhurta में गूंजी शंख ध्वनि, गाई प्रभु श्री राम की आरती। अयोध्या में नव्य दिव्य और भव्य मंदिर में प्रभु राम के प्रतिष्ठित होने का उल्लास सोमवार को ब्रह्म मुहूर्त से रात तक Indore में दिखाई दिया। सुबह से प्रभात फेरी और शोभा यात्रा निकलने का सिलसिला शुरू हो गया था। मंदिरों में अखंड रामायण और सुंदरकांड हुआ। जैसे ही घड़ी की सुइयों ने दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट के आंकड़े को छुआ और भगवान गर्भगृह में विराजित हुए, जय जय श्री राम के जय घोष गूंजने लगे। Ram Navami की तरह घंटे घड़ियाल और शंख ध्वनि बजाकर प्रभु राम की श्री रामचंद्र कृपालु भजमन आरती गाई गई। साढ़े सात हजार पुलिस आरक्षकों के परीक्षा परिणाम में देरी, जून के पहले नियुक्ति के आसार नहीं। कर्मचारी चयन मंडल से लिखित परीक्षा के परिणाम जारी न होने के कारण प्रदेश में साढ़े सात हजार पुलिस आरक्षकों की नियुक्ति उलझी हुई है। लिखित परीक्षा के परिणाम आने के बाद ही शारीरिक दक्षता परीक्षा पुलिस लेगी। परीक्षा में चार से पांच माह लग जाएंगी। मध्य प्रदेश में पांचवी और आठवीं बोर्ड परीक्षा में लागू होगी Detention पॉलिसी। सरकारी और निजी स्कूल के पांचवी और आठवीं बोर्ड परीक्षा में इस बार उसी कक्षा में रोके जाने का प्रावधान होगा। निर्धारित अहरकारी अंक प्राप्त न करने वाले विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। प्रत्येक विषय में लिखित परीक्षा साठ अंक का तैंतीस प्रतिशत यानी बीस अंक लाना होगा। Indore के अवनीश को राष्ट्रपति ने किया सम्मानित। आज तेईस फरवरी को प्रधानमंत्री करेंगे मुलाकात। जिस दिव्यांगता के चलते घर वालों ने बचपन में ही त्याग दिया, उसी दिव्यांगता को पीछे छोड़कर आज Indore के नौ वर्षीय अवनीश तिवारी बच्चों के अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं। यही नहीं, अपने कार्यों की बदौलत सोमवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हाथों विज्ञान भवन में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार भी प्राप्त किया। इस पुरस्कार के लिए देश भर से उन्नीस बच्चे चुने गए थे, जिनमें मध्य प्रदेश से अवनीश अकेले थे। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र को लेकर कोर्ट में अंतिम बहस चार सप्ताह के बाद। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्रों को लेकर मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की Indore खंडपीठ के समक्ष चल रही जनहित याचिका में सोमवार को अंतिम बहस होनी थी, लेकिन टल गई। कोर्ट अब इस मामले में चार सप्ताह बाद अंतिम बहस सुनेगा। याचिका में सरकार अपने जवाब में पहले ही कह चुकी है कि सरकारी अस्पताल में मरीजों को दवाई निःशुल्क दी जाती है।
भोपाल में दिग्गज नेताओं ने इस तरह से मनाया रामोत्सव। सीएम मोहन ने कहा, लिखी जा रही नई भारत की नई इबारत। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि सोमवार से नए भारत की नई इबारत लिखी जा रही है। ऐसा कोई व्यक्ति सृष्टि में नहीं होगा जो इस अवसर को निहारना नहीं चाहेगा। देश के सभी धर्मों के लोग इसमें सहयोग कर रहे हैं, जो हमारी अनेकता में एकता को दर्शाता है। प्रदेश में भी जगह जगह आयोजन हो रहे हैं और प्रदेश राममय हो गया है। भोपाल डॉक्टर कैलाश नाथ काटजू शासकीय चिकित्सालय में महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य शिविर आज 23 जनवरी से। स्त्री रोग संबंधी समस्याओं के परामर्श और उपचार के लिए डॉक्टर कैलाशनाथ काटजू शासकीय महिला चिकित्सालय में विशेष स्वास्थ्य शिविर आज दिनांक 23 तारीख से आयोजित किया जा रहा है। ये शिविर 24 जनवरी तक आयोजित होगा। इस दो दिवसीय विशेष शिविर में महिलाओं की विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के लिए निःशुल्क परामर्श, जांच और उपचार की सुविधा उपलब्ध रहेगी। राहुल को मंदिर जाने से रोका, kamalnath बोले बीजेपी के राज में मंदिर में दर्शन करना भी प्रतिबंधित हो गया। पूर्व पीसीसी चीफ kamalnath ने भाजपा पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि असम में पहले राहुल गांधी की यात्रा पर हमला हुआ और राहुल जी को मंदिर जाने से रोका गया। क्या भाजपा के राज में मंदिर दर्शन और पूजा अर्चना करना भी प्रतिबंधित हो गया है? उन्होंने आगे लिखा कि राहुल जी को मंदिर जाने की अनुमति के लिए धरना देना पड़ा। यह हमारी आस्था और नागरिक स्वतंत्रता पर हमला है। लक्ष्मीबाई नगर से Indore के बीच बिछेगी तीसरी लाइन। पश्चिम रेलवे लक्ष्मीबाई नगर से Indore स्टेशन के बीच तीसरी रेल लाइन बिछाने की योजना पर काम कर रहा है। ये काम रेल लाइन दोहरीकरण प्रोजेक्ट के तहत अतिरिक्त रूप से जोड़ने की तैयारी है। तीसरी लाइन बिछने से Indore से लक्ष्मीबाई नगर के बीच भविष्य में बढ़ने वाले रेल यातायात को निर्बाध गति से संचालित करने में काफी मदद होगी। दिग्विजय सिंह ने शेयर की भगवान राम की तस्वीर, प्राण प्रतिष्ठा की मंगल कामना के साथ बीजेपी को दिया ये मैसेज। Congress पार्टी के कद्दावर नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के ठीक पहले भगवान राम के बाल स्वरूप की तस्वीर शेयर की। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट कर देशवासियों को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की मंगल कामनाएं दी। उन्होंने इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी नीत सरकार को भी मैसेज दिया और कहा कि उन्हें उम्मीद है कि सरकार अब ये सुनिश्चित करेगी कि रामराज में किसी भी तरह की नफरत की कोई जगह ना हो और सब मर्यादा में रहकर अपने धर्मों का पालन करें। पीलीभीत से माला तक रेल विद्युतीकरण के लिए किया निरीक्षण। इलेक्ट्रिक रेल सेवा के लिए मैलानी से पीलीभीत तक फरवरी माह में लाइन डाली जाएगी। शाहगढ़ से पीलीभीत तक काम में तेजी आने के साथ ही शनिवार को अधिकारियों ने पूरे रेल ट्रैक का निरीक्षण किया। जल्दी यहां लगाए गए खंभों पर तार खींचने का काम शुरू किया जाएगा। पीलीभीत मैलानी के मध्य शाहगढ़ से मैलानी तक ट्रेन का संचालन शुरू कर दिया गया है।
इंदौर में लगातार दूसरी रात भी पारा दस डिग्री से नीचे, ठंडी हवाओं ने कपकपाया। शहर में ठंड का असर बढ़ता जा रहा है। कल दिन में तापमान में गिरावट के बाद मौसम विभाग ने कोल्ड डे यानी शीतल दिन घोषित किया। ये इंदौर का इस मौसम का पहला कोल्ड डे था। वहीं रात को भी तीखी ठंड ने सताया। कल लगातार दूसरी रात पारा दस डिग्री के नीचे रहा। ठंड के सामने दिन में धूप और रात को अलाव भी बेअसर साबित हो रहे हैं। वाहन ट्रांसफर फिटनेस परमिट के लिए जरूरी हुई हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट। वाहन ट्रांसफर करवाने की कार्रवाई से लेकर वाहन फिटनेस प्रमाण पत्र पाने और टैक्सी अथवा बस के लिए परमिट प्राप्त करने जैसे कार्यों के लिए अब वाहन में हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट का होना अति आवश्यक कर दिया गया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जबलपुर आरटीओ जितेंद्र सिंह रघुवंशी द्वारा शहर के सभी वाहन एजेंसीज को कह दिया गया कि हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगवाने के लिए ऑनलाइन रसीद कटवाकर डीलर्स की चौखट तक पहुंचने वाले वाहन स्वामियों को प्लेट लगवाने में किसी तरह की तकलीफ नहीं होनी चाहिए। इंदौर में सत्रह पुलिस थानों की सीमा बदली, सुपर कॉरिडोर महालक्ष्मी और भागीरथपुरा में बनेंगे नए थाने। आम जनता की सुविधा को देखते हुए पुलिस कमिश्नरेट ने आने वाले शहर के सैंतीस में से सत्रह थानों का नए सिरे से परिसीमन किया हुआ है। ग्रामीण इलाकों में छह थानों का परिसीमन कर दूरस्थ गांवों को संबंधित इलाकों के थाने से जोड़ा गया। परिसीमन का गजट नोटिफिकेशन भी हो गया। इसके साथ ही सुपर कॉरिडोर महालक्ष्मी नगर और भागीरथपुरा में नए थाने बनाने के प्रस्ताव भी तैयार कर पुलिस मुख्यालय को भेज दिया गया है। दो माह के लिए कैसे जारी किए परमिट, हलफनामा पेश न करने पर क्षेत्रीय उप परिवहन आयुक्त को नोटिस जारी। बस संचालन के लिए दो माह की अवधि का स्थायी परमिट जारी किए जाने के संबंध में क्षेत्रीय उप परिवहन आयुक्त ने हाईकोर्ट में हलफनामे के साथ जवाब पेश नहीं किया। जस्टिस राजमोहन सिंह ने इसे हाईकोर्ट के आदेश की नाफरमानी मानते हुए उप क्षेत्रीय परिवहन आयुक्त को अवमानना नोटिस जारी किए हैं। उज्जैन में अखंड रामचरितमानस का पाठ पूरा, जिन बटुकों का नाम राम से उनसे संपन्न करवाई पूर्णाहुति। भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के साथ वैसे तो देश विदेश में इस गौरव के क्षण की धूम मची है, लेकिन धार्मिक नगरी उज्जैन में कल भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के साथ अखंड रामचरितमानस पाठ का समापन हुआ, जिसे 101 ब्राह्मणों के द्वारा किया जा रहा था। श्री राम प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन अलीराजपुर में मुस्लिम परिवार की सनातन में घर वापसी। अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा के दिन सोमवार को शहर के एक मुस्लिम परिवार ने सनातन में घर वापसी की। 50 वर्षीय अयूब खान पठान ने अपनी पुत्री और बेटे के साथ विधि विधान से पूजन कर सनातन धर्म को अपनाया। उन्होंने कहा कि सनातन धर्म की संस्कृति, परंपरा और रीति रिवाज उन्हें हमेशा से ही आकर्षित करते रहे हैं। अपर मुख्य सचिव से कलेक्टर तक के इसी सप्ताह हो सकते हैं तबादले। प्रदेश में अपर मुख्य सचिव से लेकर कलेक्टर तक के तबादले इसी सप्ताह हो सकते हैं। पुलिस अधिकारियों की सूची तैयार हो चुकी है। इसको लेकर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और मुख्य सचिव वीरा राणा की चर्चा हो चुकी है। संभावना है कि लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए कलेक्टर से लेकर मैदानी पुलिस अधिकारियों की पदस्थापना की जाएगी।
राममय हुई संस्कारधानी जबलपुर, गौरीघाट में मनी दिवाली, इक्यावन हजार दीपों से हुआ मां नर्मदा का श्रृंगार। अयोध्या में श्री रामलला के स्वरूप की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश भर में उत्साह है। जबलपुर संस्कार धानी राममय रही। मंदिरों में जहां विशेष साज सज्जा से वे दिन भर धार्मिक अनुष्ठान किए गए, वहीं शाम को गौरीघाट में इक्यावन हजार दीपों से मां का अद्भुत श्रृंगार किया गया। नर्मदा तट अयोध्या की सरयू नदी की तरह दीपों से झिलमिल रही। कोल सेक्टर के ट्रेड यूनियन की बैठक में निजीकरण पर होगी चर्चा और आंदोलन की बनेगी रणनीति। कोल सेक्टर के ट्रेड यूनियन केंद्र की मोदी सरकार के विरुद्ध लामबंद हो रहे हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में 22 जनवरी को दोपहर साढ़े तीन बजे वर्चुअल बैठक रखी गई। इस वर्चुअल बैठक में एचएमएस, इंटेक, सीटू और एटक के कोल फेडरेशन से 10-10 नेता जुड़ेंगे। बताया गया कि केंद्र सरकार द्वारा कोयला उद्योग को निजीकरण के रास्ते पर ले जाने को लेकर बैठक में चर्चा के लिए बड़ा मुद्दा होगा। रामलला प्राण प्रतिष्ठा के दिन इस बैंक ने दिया ग्राहकों को तोहफा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मान्यता प्राप्त small finance bank Unity Small Finance Bank ने बचत खाते की ब्याज दरों में इजाफा कर लिया। 22 जनवरी को बैंक ने नए ब्याज दरों की घोषणा भी कर दी। सेविंग अकाउंट के लिए अधिकतम ब्याज दरें सालाना सात दशमलव सात पांच परसेंट हैं। वहीं बैंक फिक्स डिपॉजिट पर अधिकतम नौ परसेंट इंटरेस्ट ऑफर कर रहा है। फरवरी में कर्मचारियों को मिल सकती है गुड न्यूज, वेतन में बड़ी वृद्धि संभव। एक फरवरी 2024 को केंद्र की मोदी सरकार अपना अंतरिम बजट पेश करने वाली है। इस बजट में आमजन से लेकर हर वर्ग तक के लिए बड़ी बड़ी घोषणा होने की उम्मीद है। चूंकि आगामी कुछ महीनों में लोकसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि केंद्रीय को भी कोई गुड न्यूज मिल सकती है। मोदी सरकार फिटमेंट फैक्टर को लेकर बड़ा फैसला ले सकती है। 2024 में देश के हाईवेज पर चालू हो जाएगी 400 वे साइड एमिनिटीज। इस साल 400 से अधिक वे साइड एमिनिटीज यानी राष्ट्रीय राजमार्गों और एक्सप्रेसवे के किनारे सुविधाओं युक्त विश्राम स्थल बनाए जाने के आसार हैं। इससे राजमार्गों पर सफर करने वाले वाहन सवारों की कठिनाइयां कम हो सकती हैं। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने पूरे देश में 650 वे साइड एमिनिटीज स्थापित करने की घोषणा की। मंत्रालय के एक शीर्ष अधिकारी के अनुसार 400 वे साइड एमिनिटीज के लिए टेंडर की प्रक्रिया चल रही है और कोशिश की जा रही है कि ये साल तक स्थापित हो जाए। भोपाल गैस पीड़ितों को एम्स भोपाल में मिलेगा मुफ्त इलाज। राजधानी के करीब बीस हजार गैस पीड़ित कैंसर रोगियों को अब एम्स भोपाल में मुफ्त में इलाज मिलेगा। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के दो साल पहले के आदेश पर प्रदेश सरकार और एम्स के बीच पिछले शनिवार को एमओयू हो गया। इसमें अब एम्स को गैस पीड़ितों के इलाज की राशि का भुगतान गैस राहत विभाग सीधे करेगा। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।